To exam Sahpathi. आज के इस daily घटना चक्र और समसामयिकी सार की क्लास में हम लोग महत्वपूर्ण Current Affairs और GK के क्वेश्चंस का revision करेंगे। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram, Instagram और Facebook पे हमें Follow कर सकते हैं। Telegram पे आपको इसकी पीडीएफ मंथ के एंड में प्रोवाइड कर दी जाएगी। नेक्स्ट पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ग्यारह हज़ार पाँच सौ बासठ फीट की ऊंचाई पर दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित मूवी थिएटर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो सबसे ऊंचाई पर स्थित आपका मूवी थिएटर कहाँ पे खोला गया? तो ये खोला गया है लेह लद्दाख में। और कितने फीट की ऊंचाई पर है? तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ बासठ फीट की ऊंचाई पर ये स्थित है। आठवां योग दिवस 2022 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो इस वर्ष 2022 में जो है आपका आठवां योग दिवस मनाया जा रहा है और इसका आयोजन किया जाएगा मैसूर कर्नाटक में। ओके, नेक्स्ट हमारा है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में लेवेंडर फेस्टिवल का आयोजन किया गया है? तो लेवेंडर फेस्टिवल जो है ये बैंगनी क्रांति से संबंधित है, ये भी आप याद रखना, बैंगनी क्रांति, ठीक है ना। और इसका आयोजन किया गया आपके लेवेंडर फेस्टिवल का जम्मू कश्मीर में, और जम्मू कश्मीर के किस जिले में? डोडा जिले में। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिल्ली का बाईसवां उपराज्यपाल किसे नियुक्त किया है? अभी हाल ही में अनिल बैजल ने इस्तीफा दे दिया है और उसके स्थान पे जो है विनय कुमार सक्सेना को दिल्ली का बाईसवां उपराज्यपाल यानी कि नया उपराज्यपाल आपका बाईसवें नंबर के हैं ये विनय कुमार सक्सेना को बनाया गया है। रामबन सुरंग जो है ये किस राज्य में स्थित है? तो रामबन सुरंग में अभी हाल ही में ये इस पे जो है सुरंग का निर्माण हो रहा था और वहाँ पे जो है कुछ मलबा गिर गया था जिससे कुछ लोग उसमें दब गए थे। तो इसका ये कहाँ पे स्थित है? तो ये है आपका रामबन सुरंग जम्मू कश्मीर में। इसके अलावा नेफिचू सुरंग अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ये किस राज्य में स्थित है, तो नेफिचू सुरंग आपके स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। जायद तलवार युद्ध अभ्यास किन देशों के मध्य में होता है? तो जायद तलवार जो युद्ध अभ्यास है ये भारत और यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात की नौसेना के बीच में होता है। इसके अलावा अल मोहद अल हिंदी युद्ध अभ्यास किसके बीच में होता है? तो ये भारत और सऊदी अरब की नौसेना के बीच में होता है, ठीक है। इसके अलावा जायर अल बहर युद्ध अभ्यास किसके मध्य में होता है? तो ये भारत और कतर की नौसेना के मध्य में होता है। तो ये तीनों जो है आपका अरब कंट्रीज़ हैं। तो याद रखना कि जायद तलवार भारत और यूएई के मध्य में, अल मोहद अल हिंदी भारत और सऊदी अरब के मध्य में, जायर अल बहर जो है ये भारत और कतर के मध्य में होता है। ओके, नेक्स्ट हमारा है काफ़ी के उत्पादन में विश्व का प्रथम स्थान किसका है? तो ये आप सबको पता होना चाहिए, ब्राज़ील जो है प्रथम स्थान पे है काफ़ी के उत्पादन में पूरे वर्ल्ड में। और जो ब्राज़ील में काफ़ी के बागान होते हैं उनको किस नाम से पुकारा जाता है? तो काफ़ी के बागानों को जो है ब्राज़ील में फेजेंडा कहा जाता है। विश्व का काफ़ी बंदरगाह जो है ये कहाँ पे स्थित है? तो ये विश्व का काफ़ी बंदरगाह जो है सैंटोस बंदरगाह को कहा जाता है, जो कि कहाँ पे स्थित है? ब्राज़ील में स्थित है।
नागालैंड को राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो नागालैंड को राज्य का दर्जा जो है दिया गया एक दिसंबर उन्नीस को, ठीक है। कौन सा संविधान संशोधन था ये आप लोग कमेंट करके बताना। नेक्स्ट हमारा है, किसे अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2022 अभी हाल ही में दिया गया, ठीक है ना। और ये दिया गया है गीतांजलि श्री, और इसका जो है किसकी, कौन से उपन्यास के लिए? तो रेत समाधि इनकी उपन्यास थी, जिसका जो है टॉम्ब ऑफ सैंड नाम से क्या किया गया, ट्रांसलेशन किया गया, और वो ट्रांसलेट किसने किया? तो वो किया है डेजी रॉकवेल ने, ठीक है। तो गीतांजलि श्री के साथ डेजी रॉकवेल को भी ये पुरस्कार प्रदान किया गया। और इसमें जो है ये आपका क्या है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार, इसमें जो है आपको मिलता है पचास हज़ार पाउंड, ठीक है ना। पचास हज़ार पाउंड आपको इसमें मिलता है पुरस्कार राशि के रूप में। वर्तमान में भारत में कुल कितनी महारत्न कंपनियाँ हैं? अगर आपसे महारत्न कंपनियों के बारे में पूछ ले तो ये आपकी ग्यारह महारत्न कंपनी है। और अभी जो नवीनतम यानी कि ग्यारहवीं महारत्न कंपनी बनी है वो कौन है? तो वो है आपकी पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, ठीक है ना। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी जो है ये आपकी नवीनतम महारत्न कंपनी बनी है। प्रथम कंपनी अधिनियम कब आया था? तो ये आया था 1956 में। नेक्स्ट हमारा है, वर्तमान में कौन सा कंपनी अधिनियम लागू है? तो 1956 में प्रथम आया था और वर्तमान में जो कंपनी अधिनियम लागू है वो आपका 2013 का कंपनी अधिनियम लागू है। प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों यानी कि राष्ट्रमंडल खेल क्या होते हैं? ये होते हैं आपके कॉमनवेल्थ गेम्स। इनका आयोजन कब किया गया था? तो प्रथम राष्ट्रमंडल खेल 1930 में आयोजित किए गए थे हैमिल्टन कनाडा में, ठीक है। इस वर्ष भी राष्ट्रमंडल खेलों के आयोजन होने हैं, तो आप लोग को कमेंट करके बताना है कि इस वर्ष का राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा। ओके, वित्त वर्ष 2021-22 में भारत ने कितने अरब अमेरिकी डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि आपका एफडीआई जो है ये हासिल किया है? तो 2021-22 के लिए भी रिपोर्ट आई है जिसमें तिरासी दशमलव पाँच सात अरब डॉलर का जो है एफडीआई जो है भारत ने प्राप्त किया है। और सबसे ज़्यादा एफडीआई आया कहाँ से है, यानी कि किस देश ने सबसे ज़्यादा निवेश किया है भारत में? तो वो है आपका सिंगापुर। और सर्वाधिक निवेश पाने वाला राज्य भारत के किस राज्य में सबसे अधिक निवेश किया गया? तो ये आपका कर्नाटक राज्य है। और सर्वाधिक निवेश वाला क्षेत्र यानी कि किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा निवेश किया गया? तो ये सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के क्षेत्र में सबसे ज़्यादा निवेश किया गया है। वर्ष 2023 में क्वाड का पांचवां शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो ये आपका पांचवां शिखर सम्मेलन था। पहला पांचवां शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। चौथा कहाँ पे आयोजित किया गया? चौथा आपके टोक्यो में आयोजित किया गया, आपको पता है, ठीक है ना। और इसके बाद जो आपका पांचवा शिखर सम्मेलन अगले वर्ष 2023 में आयोजित किया जाएगा वो आयोजित किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी travel and tourism development index 2021 में भारत किस स्थान पर रहा? तो ये भी हाल ही में जारी की गई विश्व आर्थिक मंच के द्वारा, और इसमें भारत जो है चौवनवें स्थान पर रहा। प्रथम स्थान पर travel and tourism development index में कौन रहा? तो वो रहा जापान।
गोवा में आयोजित बावनवें अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म महोत्सव में शूटिंग के लिए, यानी कि फिल्म शूटिंग के लिए सबसे अनुकूल राज्य कौन सा चुना गया? तो वो चुना गया उत्तर प्रदेश को। छठे ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? तो देखिए ब्रिक्स देशों का क्या होता है, फिल्म फेस्टिवल होता है, और ब्रिक्स देशों के फिल्म, फिल्म फेस्टिवल में 2021 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता दिया गया है धनुष को, और इनकी फिल्म कौन सी थी? असुरन मूवी के लिए। किस भारतीय को ब्रिटेन की महारानी ने मानद commander of the order of the British Empire से सम्मानित किया है? तो देखिए अभी हाल ही में जो है ब्रिटेन की महारानी के द्वारा दो अवार्ड, दो भारतीयों को जो है अवार्ड दिए गए हैं। एक तो आपका मानद कमांडर का है जो कि अजय पिरामल को दिया गया, और दूसरा आपका मानद ऑफिसर यानी कि मानद अधिकारी का है जो कि किशोर जयरामन को दिया गया। तो दोनों याद रखेंगे, मानद कमांडर अजय पिरामल और मानद अधिकारी किसे दिया गया? किशोर जयरामन को दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है कॉम्बैट एविएटर के रूप में आर्मी एविएशन कॉर्प्स में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो कॉम्बैट एविएटर जो है ये पद है, ठीक है, आर्मी एविएशन कॉर्प्स में कौन शामिल हो गई हैं? तो ये शामिल हो गई हैं अभिलाषा बराक। ओके, किसके द्वारा डिजिटल हेल्थ कार्ड के लिए आभा नाम का एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो डिजिटल हेल्थ कार्ड बनाने के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण, इसके द्वारा जो है आपका आभा नाम का मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया। और आभा जो है ये क्या है? आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट, आभा का फुल फॉर्म, ठीक, Ayushman Bharat health account. Next हमारा है किसको विश्व स्वास्थ्य संगठन का महानिदेशक पुनः नियुक्त किया गया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने डॉक्टर टेड्रोस एधनोम जो है, यानी कि जो पहले इसके अध्यक्ष थे, उन्हीं को फिर से चुन चुन लिया गया है, ठीक है। और अभी अभी हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत की आशा कार्यकर्ताओं को जो है एक अवार्ड भी जो है ग्लोबल लीडर्स अवार्ड से भी सम्मानित किया है। हाल ही में जारी विश्व वायु शक्ति सूचकांक 2022 में भारतीय वायुसेना ने चीन को पछाड़ते हुए कौन सा स्थान हासिल किया है? तो पहले आपका चीन तीसरे नंबर पे था विश्व वायु शक्ति पूरे वर्ल्ड में एयरफोर्स की ताकत के मामले में, लेकिन अब जो है भारत तीसरे नंबर पे है। पहले नंबर पे आपका रूस है, दूसरे नंबर, पहले नंबर पे आपका यूएसए यानी कि अमेरिका है, दूसरे पे रूस है, तीसरे पे अब आपका भारत हो गया है, और चौथे नंबर पे आपका चीन है वायु शक्ति सूचकांक 2022 में। किस संस्थान में परम पोरुल super कंप्यूटर का उद्घाटन किया गया? तो परम पोरुल super कंप्यूटर का उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया एनआईटी तिरुचिरापल्ली में, ठीक है ना। इसके अलावा परम शक्ति कहाँ पे स्थापित किया गया? तो परम शक्ति स्थापित किया गया था रुड़की में। परम गंगा स्थापित किया गया कहाँ पे? परम गंगा जो है रुड़की में स्थापित किया गया था। परम शक्ति आपके खड़गपुर में स्थापित किया गया था, और परम प्रवेगा को आईआईएससी बेंगलुरु में स्थापित किया गया था। टाइम मैगजीन 2022 के 100 प्रभावशाली हस्तियों की लिस्ट में कौन भारतीय शामिल हैं? तो अभी हाल ही में टाइम मैगजीन ने 100 प्रभावशाली हस्तियों की लिस्ट जारी की पूरे वर्ल्ड में, और जिसमें भारत से जो है तीन लोग शामिल हैं। एक तो आपका करुणानंदी एक वकील हैं, गौतम अडानी एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, और खुर्रम परवेज क्या है, कश्मीर के एक एक्टिविस्ट हैं, ठीक है ना। तो इन तीन लोग को जो है शामिल किया गया है।
भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का आयोजन अभी हाल ही में कहाँ पे किया गया? नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। हाल ही में केंद्र सरकार ने अंतर्राज्यीय परिषद और इसके अस्थायी समिति का पुनर्गठन किया है। तो अंतर्राज्यीय परिषद किस अनुच्छेद में? 263 में, ठीक है ना। और इसकी अस्थायी समिति का पुनर्गठन किया है। तो जो अस्थायी समिति है इसके अध्यक्ष कौन होंगे? तो अंतर्राज्यीय परिषद का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? वो तो होता है आपका पीएम, ठीक है ना। और इसमें जो अस्थायी समिति बनाई गई है उसके अध्यक्ष कौन है? अस्थायी समिति के अध्यक्ष है आपके गृह मंत्री अमित शाह, जिनके पास कौन सा मंत्रालय है? सहकारिता मंत्रालय भी है। ओके, कश्मीर विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति कौन बनी है? तो कश्मीर विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति बनी है नीलोफर खान। हाल ही में भारतीय railway और किस संस्थान ने भारत का पहला स्वदेशी हाइपरलूप जो है विकसित करने के लिए साझेदारी की है? तो हाइपरलूप जो है विकसित करने की साझेदारी किस किसके द्वारा की है भारतीय railway ने? आईआईटी मद्रास के द्वारा। ओके, इम्फाल मणिपुर में आयोजित बारहवीं राष्ट्रीय सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022, तो सब जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2022 जो है ये कहाँ पे आयोजित की गई? इम्फाल मणिपुर में। और इसे जीत किसने लिया? तो हरियाणा ने जीत लिया। और इसके लिए किसको हराया? झारखंड को हरा करके इसको हरियाणा ने जीत लिया है। चौथा क्वाड शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो अभी आपको बताया गया था कि इसका जो है अभी जो अभी हाल ही में जो हुआ है ये आपका चौथा क्वाड शिखर सम्मेलन था जो कि टोक्यो जापान में हुआ है। और पहला क्वाड शिखर सम्मेलन 2021 में हुआ था, ठीक है, कहाँ पे? यूएसए में। अगर मैं आपसे पूछ लूँ, ये तो आपका चौथा था, अभी आपको कुछ देर पहले बताया गया कि पांचवा शिखर सम्मेलन क्वाड का कहाँ पे आयोजित किया जाएगा, तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा पांचवा क्वाड का शिखर सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया जाएगा, ठीक है। और क्वाड में कौन-कौन से देश शामिल हैं? भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। एक क्वेश्चन मैं अगर आपसे और पूछ लूँ कि क्वाड देशों की जो आपकी क्या होती है, जो युद्ध अभ्यास होता है उसका क्या नाम है, तो आप लोग कमेंट करके बताना कि क्वाड देशों के युद्ध अभ्यास का क्या नाम है। ओके, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक, और ये जो न्यू डेवलपमेंट बैंक होता है ये किसकी बैंक होती है? तो ये होती है आपकी ब्रिक्स की बैंक, ठीक है ना। ये ब्रिक्स की बैंक है, न्यू डेवलपमेंट बैंक इसका नाम है। और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय आपके शंघाई चाइना में स्थित है, ठीक। तो अभी हाल ही में इसने भारत में अपना एक क्षेत्रीय कार्यालय जो है खोलने की घोषणा की है। तो इसका क्षेत्रीय कार्यालय किस राज्य में खोला जाएगा? गुजरात में। और गुजरात में भी कहाँ गिफ्ट सिटी बनाई गई है? गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका इसको जो है खोला जाएगा एक क्षेत्रीय कार्यालय न्यू डेवलपमेंट बैंक का। हाल ही में किसने माउंट एवरेस्ट पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन हासिल स्थापित किया है? तो दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन माउंट एवरेस्ट पे बनाया जा रहा है और किसके द्वारा? नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी, जो आपका नेट जियो है, ठीक है ना, इसके द्वारा इसकी स्थापना करी जाएगी।
इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2022 के बारे में देख लेते हैं। अभी हाल ही में ये हुआ, हुआ है आपका मई महीने में। तो पुरुष एकल का खिताब इसने जी, जीता है नोवाक जोकोविक, जो कि किस देश से हैं? सर्बिया के। महिला एकल का खिताब किसने जीता है? ईगा स्वेटेक ने, जो कि किस देश की हैं? तो ये आपकी पोलैंड की हैं, ठीक है। तो पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविक और महिला एकल ईगा स्वाटेक ने जीता है पोलैंड की, ठीक। नेक्स्ट हमारा है राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो राज्यसभा के प्रथम सभापति थे आपके डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। पिंडवानी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो पिंडवानी नृत्य का संबंध है आपके छत्तीसगढ़ राज्य से, ठीक है। मानव विकास सूचकांक के तीन आधार कौन-कौन से होते हैं? तो मानव विकास सूचकांक के ये तीन आधार हमेशा आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, याद रखना। साक्षरता, प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशा। भारत की जीडीपी में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो वर्तमान में जो है अगर आपसे पूछा जाएगा तो ये आपका तृतीय क्षेत्र यानी कि सेवा क्षेत्र का है। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत की स्वतंत्रता के समय जीडीपी में सर्वाधिक योगदान किसका था, तो वो था आपके प्राथमिक क्षेत्र का, यानी कि कृषि क्षेत्र का, ठीक है ना। लेकिन अभी वर्तमान में सेवा क्षेत्र का है, यानी कि तृतीय क्षेत्र का। सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब हुई थी? तो ये भी क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाता है। तो सीमा सड़क संगठन की स्थापना 7 मई 1960 को हुई थी, ठीक। सीमा सड़क संगठन यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के वर्तमान में प्रमुख कौन है, ये आप लोगों को बताना है कमेंट करके। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के समय कितने देशों ने हस्ताक्षर किए थे? तो उस समय जो है 50 देशों ने हस्ताक्षर किए थे जब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। मणिपुर के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो ये हैं आपके ला गणेशन, जो कि तमिलनाडु के भाजपा नेता हैं, ठीक है। इन्हें जो है मणिपुर का राज्यपाल भी बना दिया गया है। अब देखते हैं हम लोग क्या कुछ नहीं देखेंगे क्योंकि अब ये खत्म हो गया, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।